हाई, सीक्रेट रिकैप यहाँ आज मैं 2014 की शॉर्ट कॉमेडी फिल्म की व्याख्या करने जा रहा हूँ फिल्म का नाम की योनार्ड इन स्लो मोशन है आगे स्पॉयलर साबधान रहें और अपना ख्यार रखें फिल्म का नायक लियोनार्ड नाम का एक मध्यम आयू वर्का व्यक्ति है जिसमें एक अध्वितिय गुन है वह धीमी गती में मौझूद है लेकिन एक नियमित गती की दुनिया में रहता है लियोनार्ड जो कुछ भी करता है वह सामान्य रूप से धीमी गती से करता है, इसलिए नहीं कि वह आलसी है, बलकि इसलिए कि उसका जन्म इसी तरह हुआ था। उनके उनिम्दापन उसके आसपास की चीजों पर भी लागू होता है, जैसे वह जिस तरल को छुटा है, वह धीमी गती से बहता है, भौतिकी के सभी नियमों को धका बताते हुए। प्रते जब वह उससे बात करने की कोशिश करता है, तो वह हतलाता है। उसके कारण साथ ही उसकी सुस्ती लियोनार्ड कभी उसे एक शब्द कहने में सख्षम नहीं रहते हैं। लियोनार्ड अनिच्छा से अनुरोध स्विकार करता है और अपने बच्चे के जन्मदिन पर चले डाता है। उनका मनुरंजन करने के लिए धीमी गती में एक पानी का गुब्बारा फट गया। चाल से सपष्ट है कि लियोनार्ड की शक्ती भौतिकी के नियमों को जुकाता है। पार्टी में मौजूद शेरिल भी उनके लिए चियर करती हैं। उसका मालिक जानता है कि वह उसे पसंद करता है और उसे उसके साथ बाच्चीत शुरू करने के लिए कहता है। लियोनार्ड आत्म विश्वास से शेरिल के पास पहुँचे लेकिन रुप जाता है जब दूसरा लड़का उससे पहले बात करना शुरू करता है। लियोनार्ड के लिए यह एक सामान्य बात रही है। वह इतना धीमा है कि वह अपने जीवन के हर पहलू में हमेशा दूसरों से आगे रहता है। उस दिन बाद में वह निराशा में घर लोटता है। उसका दिन और भी खराब हो जाता है जब उसका बास उसे फोन करता है, उसे सूचित करता है कि शेरिल उनके किसी अन्य कार्याले में जाना चाहती है, इसलिए वह एक सप्ताह में फ्लोरिडा जा रही है। उजवल पक्ष में उसके मालिक का दावा है कि उसके आने पद बच्चे बहुत खुश थे और उसकी पानी के गुबबारी की चाल से प्यार करता था। लियोनार्ड जानता है कि उसका बॉस उसकी विशिश्टता का फाइदा उठा रहा है लेकिन वह अपनी नौकरी नहीं छोड़ सकता क्योंकि उसे कहीं और नौकरी नहीं मिलेगी। रात में टीवी देखते समय एक समाचार रिपोर्ट लियोनार्ड का ध्यान आकर्शित करती है। लोगों को बहुत अधिक उर्जा प्रदान करने के लिए शौक्स पे नामक एक उर्जा पेर पर मुकर्मा चलाया जा रहा है। उर्जा की वे कार्डियक अरेस्ट हो जाते हैं। वह एनर्जी ड्रिंग आजमाना चाहता है और देखें कि क्या यहाँ उसकी गती को बढढ़ाएगा और उसे औरों की तरह खुमाएगा। हाला कि वह दुकानों में एनर्जी ड्रिंग नहीं ढूंड सकता दुकानों में एनर्जी ड्रिंग के रूप में स्वास्थ्यकारूं से उन्हें पहंटने के लिए कहा गया है तो अगली सुभाद लियोनार्ड अपने दोस्त को शहर के हर ऊड़ेदान में ले आता है एक शौक्स का पैक की तलाश में जिसे दुकानों ने त्यार दिया है घंटों की खोज के बाद उसे आखिरकार एक सुभिधा स्टोर के पीछे एक उड़ेदान में पे से भरा हुआ एक कार्टून मिल जाता है निन्नलिखित ब्रिश में हम उसे एनरजी घ्रिंग की कई बोदलें पीते हुए देखते हैं इस उमीद में कि यहाँ उसे सामान्य बना देगा लो और परे पे काम करता है और लियोनार्ड अब सामान्य गती से गत्विधियां कर सकता है वह पहली बार फिल्म में बोलते हैं और कहते हैं यह अध्वुध है फिर वह हवा में घूसे फ्यंकता है अपनी गती से मोहिध सुभा फावडे का फीता बांधना उसके लिए एक सुखत कार्य है यहां तक की खोड को एक कप कॉफी डालना जो कप को भरने में हमेशा के तरह लियोनार्ड दिवस नहीं लिता है वह उस दिन काम करने के लिए दौरने के लिए सामान्य से अधिक प्रयास करता है कुछ करने के लिए उत्साहित वह जो कुछ भी नहीं कर सकता था जब वह धीमा था लियोनार्ड पहले अपने मालिक को बताता है कि वह नौकिल छोड रहा है वह फिर शेरिल के पास दौरता है जो बोल्ड रूम में एक बैठक में है लियोनार्ड उत्साह से अंदर भुसे बैठक में बाढ़ा डालता है और कहता है कि वह उससे एक प्रश्न पूछना चाहता है शेरिल और बाकी अनुमान लगाता है लेकिन यह कभी नहीं होता है जैसे कि उस समय उर्जा पे का प्रभाव मिटना शुरू हो जाता है शेरिल उससे पूछती है कि क्या वह ठीक है जिसके लिए वह शर्मनाग तरीके से जवाब देता है और धीरे धीरे जवाब देता है कि वह ठीक है अचानक लियोनार्ड का पेट फूलने लगता है उसके पास पूर्जा पे की मागरा आखिरकार उसे वीमार कर रहा है जब कोई इसकी उम्मीद नहीं करता है तो वह प्रक्षे के कमरे से उल्टी करता है शिरिल सहित उसके सहकर्मी घिना से देखते हैं क्योंकि उल्टी धीरे धीरे पूरे डिस्क पगिरती है उसकी उल्टी भी गुरुटवाकर्शन के नियमों का पालन नहीं करती है एक शर्मिंदा लियोनार्ड को अकेला छोड़ कर फिर सब कमरे से बाहर निकल जाते हैं थोड़ी देर बाद उसका बॉस आता है और उसे हमेशा के लिए नौकरी छोड़ने से पहले की गरबड़ी साफ करने के लिए कहता है निनलिखित द्रिश में लियोनार्ड एक में व्रिधाश्रम चलता है जहां उसे व्रिध लोगों की देखभाल के लिए एक नए नौकरी मिली है नौक्री उसके लिए एक दम सही है जैसे कि वहां के लोग उसके जैसे धीमे हैं जो उसे काविल और सामान्य महसूस कराता है वह अपने पिछले कायस्थल की तुलना में वहां अधिक खुश था लियोनार्ड शेरिल को एक पत्र भी लिखते हैं उसकी मुलाकात को बरबात करने के लिए माफी मागना और उसे विधाश्रम जाने के लिए कहना क्योंकि यह बहुत कईब है फ्लोरिडा कारियालई जिसे उसने स्थाना अंतरितर दिया है आखिरी सीम में लियोनार्ड स्विमिंग पूल में है जहां शेरिल उससे जोटी है यह दर्शाता है कि उन्होंने आखितार बेटिंग शुरू कर दी है प्रशन सकों ने लियोनार्ड इन स्लो मोशन को एक ऐसी फिल्म तहा है जो इसकी विचितर अपने समय से आगे की वजह से है फिर भी विचारशी अवधारना और उत्रिष्ट निश्पातन हाला कि यह केबल साथ मिनट लंबा है यह हर दर्शक पर अपनी छाप छोड़ता है कुछ प्रशन सकों ने कई सिध्धानतों का अनुमान लगाया है कि क्या लियोनार्ड की विशिष्ट का बास्तविक जीवन में दर्शाती है उनका मानना है कि इसका मतलब यह दर्शाता है कि लोग कैसे विशेश रूप से युवा ऐसा महसूस करते हैं कि उनका जीवन उनके मित्रों और परिवार की तुलना में धीनी गती से चल रहा है वे हमेशा अपनी उपलब्धियों की तुलना दूसों से करते हैं या महसूस नहीं करते कि उन सभी के पास लियोनार्ड के रूप में है उनकी अपनी विशिष्टा थी। वे सभी अपनी गती से जा रहे हैं और अंकतर वे चीजें हासिल करें जो वे चाहते हैं। यदि वे जीवन में शॉटकट लेने की कोशिश करते हैं तो वे भी समाप्थ हो सकते हैं अपने कार्यस्थल पर उल्टी कर रहे हैं। इस तरह के और विडियो के लिए सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन आन करें और चैनल को मदद करने के लिए लाइक तरें। देखने के लिए धन्यवाद।